दोस्तो प्रेंड बीम जो है वो बहुत ही इंपोर्टेंट पार्ट होता है किसी भी structure का किसी वी building का तो आज हम आपको प्रेंड बीम के बारे में बताने जा रहे हुआお願いします जो भी आपकी प्लींड बीम का size हो तो उस size हमेशा जो उसकी पारे में के बोटम के अंदर उसका जो विड्थ है वो 100 mm दोनों तरफ से बढ़ा के रखना होता है ठीक है जो यह देखिए हमाल जो शर्टिंग लगी हुए वो 100 mm एक्स्ट्रा लगी हुई है कि जो आपका जो प्लिन बीम है उसका जो कंक्रीट आइग वह आराम से रेस्ट कर लेगा नहीं तो फिर मिट्टी के अंदर भरेगा और उसका जो अनीवन कास्टिंग होगी ठीक है तो हमेशा क्या है कि 100-100 mm एक्स्ट्रा होने चाहिए उसकी विड्थ सबसे बेले जो भी आप इसका जो बैड है वह अच्छी तरफ से त्यार हो जाएगा ताकि बीच में पॉरस ना रहे और वह सेग नहीं होगी तो जो यह हमारी बिल्डिंग है यह बीच में रेक्टेंगुलर है और साइड में जो है दोना तरफ वह राउंड है तो आपको यह दिख रहा होगा हमने म मार्किंग कर ली है अब इसकी शट्रिंग करना बाकि है तो दोस्तों जो हमने PCC कर रही थी प्लिंद वीम की उसका जो है लगबख सरीय बन चुका है अब इसकी एक्स्ट्रा के सरीय की तयारी हो रही है वीम का जो रेंफॉर्समेंट होता है मैंने इसके उपर एक पूरा ड होता है To Pka उसक wszystko कितने डिस्टेंस पे लेते हैं बौटम का जो बार आता है उसको कैसे लगाते हैं सका डिस्टेंस क्या रहता हैpal कि क्रेंद क्या रहती है तो इसके बारे मैंने पूरा डिटेयल वीडियोस के इंदर बना रखा है ठ्यकर आगर आपपको डिटेयल में जह आ और बाकी जो है एकस्टाबार इसके अंदर हम लगा रहे हैं अगर वीम के इक्स्टाबार के बारे में आपको जानना हो तो मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दुगा तो इससे आपको और ज्यादा क्लिर हो जाएगा ठीकने प्रेंट्स थेंग्यू